हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने घर पे होंगे और सुरक्षित होंगे। मैं विक्रम खलखो और मैं आपके लिए लेके आया हूं कैनन का एक न्यूज़। आज हम बात करने वाले हैं कैनन के नए कैमरा के बारे में जो कि आने वाला है और मेरे हिसाब से बाजार फाड़ने वाला है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Canon R5 के बारे में। लेकिन उसके बारे में बात करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, ताकि मैं इस तरह के जितने भी वीडियोस आप, आपके लिए पोस्ट करूंगा वो सबसे पहले नोटिफिकेशंस आपके पास में आ जाए। Canon R5 काफ़ी दिनों से कैनन रूमर्स से पता चल रहा था कि कैनन कोई एक नया कैमरा लॉन्च करने वाला है जो है Canon R5, और धीरे धीरे करके कैनन उसके बारे में गुत्थियाँ और बहुत सारी चीज़ें धीरे धीरे बताते जा रहा है। तो मैं एक छोटा सा जस्ट लेके आया हूँ आपको, एक समरी लेके आया हूँ आप, आप लोगों के लिए, जिससे आपको पता चलेगा कि Canon R5 आखिर में है क्या, वो क्या चीज़ है जिससे मार्केट में अभी इतनी अफरा तफरी मची हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, Canon R5 Canon का एक फ्लैगशिप mirrorless कैमरा आने वाला है मार्केट में। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि Canon R5 जो है वो 45 मेगापिक्सल का होगा। जी हाँ, 45 मेगापिक्सल का फुल फ्रेम sensor. जिस तरह आपके कैनन 6D में रहता है, 5D Mark three में है, 5D Mark four में है, उसी तरह Canon R5 भी एक फुल फ्रेम कैमरा होगा जिसके मेगापिक्सल होंगे 45। अब जो सबसे बड़ी बात है इस कैमरे के बारे में वो है कि ये 8K recording करेगा। जी दोस्तों, आपने सही सुना, ये 8K recording करेगा। तो ये जो कैमरा है ये 8K recording करेगा 30 FPS पे, ठीक है, और 4K recording है जो कि 120 FPS पे। ये जो कैमरा है 8K और 4K दोनों ही 10 बिट पे शूट करेगा। तो इसका मतलब ये है कि हमें कलर ग्रेडिंग में बहुत सहायता मिलेगी। जो लोग वीडियो शूट करते हैं, एल्बम शूट करते हैं, इनफैक्ट जो मूवीज़ भी शॉर्ट फिल्म्स बनाते हैं, जो लोग फ्लैट प्रोफाइल पे शूट करना चाहते हैं, जैसे कैनन का C-Log हो गया, सोनी का S-Log हो गया, तो ये सब जो है ये सब आपके फ्लैट प्रोफाइल्स हैं, लॉग प्रोफाइल्स हैं। तो ये जब 10 बिट पे recording होती है तो इसमें बहुत सारा इन्फॉर्मेशन होता है जिससे कलर ग्रेडिंग बहुत अच्छी होती है। और अच्छी बात ये है जो कैनन ने भी कंफर्म किया है कि 8K, 8K हमें 4K ही इतना बड़ा फाइल साइज मिलता है, 8K सोचिए कितनी बड़ी होगी। और कैनन ने ये कंफर्म किया है कि 8K जो है वो कैमरा अपने अंदर ही रिकॉर्ड करेगा, हमें कोई एक्सटर्नल रिकॉर्डर लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से एटमॉस निंजा या फिर ऐसा कुछ भी होता है तो हमें वो लगाने की ज़रूरत नहीं है, कैमरा अपने अंदर ही रिकॉर्ड करेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है।
अब एक चीज़ जो है जो हम, जो कैनन सबसे फेमस है अपने अपने इस चीज़ के लिए, वो है उसका Dual Pixel Autofocus. जो स्मूथ फोकस जो ट्रांजिशन होता है, कैमरा करता है एक एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट के, उसको कैनन ने नाम दिया है Dual Pixel Autofocus. और इस कैमरे में कैनन ने एनिमल फोकस भी डाल रखा है और आई autofocus भी है, ठीक है। Canon R5 में आईबिस कैनन ने डाल दिया है। तो ये आईबिस होगा पाँच स्टॉप का, five stop of body stabilization. और जब हम इसे इमेज स्टेबलाइज्ड लेंस के साथ में कपल करेंगे, इमेज स्टेबलाइज्ड लेंस के साथ में यूज करेंगे, तो ये हो जाएगा सेवन स्टॉप्स। तो हमें सेवन स्टॉप्स स्टेबलाइजेशन मिलेगा, ठीक है। तो हमें हैंड हेल्ड शूटिंग बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा इसमें स्क्रीन की बात करें तो स्क्रीन जो है वो फ्लिप स्क्रीन है, जिस तरह कैनन 80D में है, 6D Mark II में है, इसी तरह इसमें भी फ्लिप स्क्रीन होगा। तो हमें व्लॉगिंग में भी आसानी होगी और हमें लो एंगल शॉट्स लेने हैं तो ऐसे जगहों पे जहाँ पे फ्लिप स्क्रीन बहुत फ़ायदेमंद होता है, हमें तो भाई बहुत अच्छा लगता है फ्लिप स्क्रीन, ठीक है। ये फुल टच स्क्रीन रहेगा, ऐसा नहीं कि कुछ पार्ट हम लोग एक्सेस कर पा रहे हैं टच स्क्रीन से, जी जी नहीं, ये six D, eighty D, ninety D की तरह ही फुल टच स्क्रीन आपको मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा इसमें रहेंगे दो कार्ड स्लॉट, एक सी एफ कार्ड और एक एस डी कार्ड के लिए। अब ये तो है भाई कि अभी तक कैनन ने इतनी सारी चीज़ें बताई हैं, अभी आने वाले समय पे कैनन और भी बहुत सारी चीज़ें, अभी बैटरी के बारे में हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है कि क्या ये वापस से पुराना ही बैटरी जो five D mark three, mark four या फिर सिक्स डी में लगता है, एल पी ई सिक्स जो उसका नाम है, वही बैटरी यूज़ करेगा या फिर कुछ अलग बैटरी कैनन लेके आएगा। इसके अलावा बहुत सारे और भी बहुत सारे हैं कि कितना रिकॉर्ड टाइम रहेगा और क्या प्राइसिंग है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसकी प्राइसिंग अभी तक कैनन ने नहीं बताया है, ना ही इसका रिलीज़ डेट बताया है, क्योंकि आप सभी को पता है कि दुनिया इस वक्त बहुत ही एक खतरनाक वायरस से जूझ रही है जो है कोविड नाइन्टीन। और जैसा मुझे लगता है कि इसके रिलीज़ में भी थोड़ा डेट डिले होगा। जो भी है, मैं तो इस कैमरे के फीचर्स से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गया हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब ये कैमरा आएगा और कब मुझे इस पे हाथ लगाने का मौका मिलेगा। तो अभी करते हैं इस वीडियो को यहीं पे बंद, और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है। तो इसी तरह के और भी camera related, photography related videos देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए और हाँ, एक लाइक ज़रूर दे के जाइएगा। Till then, stay home, stay safe and God bless you all. Bye bye.